दोस्तों, ये तो आप सभी जानते हैं कि मांसाहारी जानवर बहुत ही ज्यादा शक्तिशाली और खतरनाक होते हैं। शेर की प्रजाति यानी कि बिल्ली की प्रजाति के जानवर तो सबसे ज्यादा खतरनाक होते हैं, लेकिन आपको बता दें कुछ शाकाहारी जानवर ऐसे हैं जिनके आगे इन मांसाहारी जानवरों की नहीं चलती है, यानी कि ये उन शाकाहारी जानवरों का अकेले में शिकार करने में असमर्थ है। उनमें से एक जानवर है हाथी, तो दूसरा है राइनो। राइनो यानी गेंडा। आपको बता दें दुनिया में सबसे बड़े हाथी अफ्रीका में पाए जाते हैं, तो वहीं अफ्रीका में गेंडे की सबसे बड़ी प्रजाति यानी कि व्हाइट राइनो भी पाई जाती है। गेंडे की इस दुनिया में 5 प्रजातियां होती हैं, लेकिन इनमें से जो सबसे ज्यादा शक्तिशाली है उसका नाम है व्हाइट राइनो। आपको बता दें व्हाइट राइनो के 2 सींग होते हैं। ये तो थी इन दोनों के बारे में शॉर्ट समरी, लेकिन यदि इन दोनों बड़े विशालकाय शाकाहारी जानवरों का आमना सामना हो जाए तो क्या परिणाम होगा, कौन होगा विजेता? अफ्रीका में आमतौर पर इन दोनों के आमने सामने आने की संभावना बहुत ही ज्यादा अधिक रहती है। तो चलिए दोस्तों जानते हैं, लेकिन इससे पहले इनके बारे में, इनकी शारीरिक संरचना के बारे में पूर्ण रूप से हमें जान लेना चाहिए। तो शुरुआत करते हैं गेंडे से। गेंडे की इस दुनिया में 5 प्रजातियां पाई जाती हैं, जिनमें से 2 अफ्रीका में और 3 एशिया में पाई जाती हैं। अफ्रीका गेंडे की दोनों प्रजातियां काफी शक्तिशाली होती है, लेकिन व्हाइट राइनो की ताकत की तो बात ही क्या करनी। आपको बता दें गेंडे की हर प्रजाति का वजन 1000 किलो से अधिक होता है, लेकिन व्हाइट राइनो का वजन 3200 किलो के लगभग होता है। साथ ही यदि बात करें इसकी लंबाई के बारे में तो इसकी लंबाई 12 से लेकर 15 फीट तक हो सकती है। साथ ही ये 6 फीट तक ऊंचा हो सकता है। एक हैरत अंगेज बात तो यह है कि यदि किसी भी गेंडे की प्रजाति का यदि सींग टूट जाता है तो दूसरा सींग पुनः निकल आता है। कहते हैं इनके सींग में केराटिन नाम का प्रोटीन पाया जाता है, जिसके कारण यह संभव हो पाता है। इंसान के जिस तरह नाखून काटने के बाद भी पुनः निकल आते हैं, उसी तरह इसका सींग दोबारा से उत्पन्न हो जाता है। गेंडे अपनी आवाज के लिए खास तौर पे जाने जाते हैं, क्योंकि ये 10 अलग अलग तरह की आवाज निकालने में सक्षम है। बहुत कम जीव ऐसा कर पाते हैं। गेंडे भले ही 3200 किलो तक वजनी हो सकते हैं, लेकिन इनकी रफ्तार वाकई में बहुत ज़्यादा तेज होती है। ये 45 से लेकर 50 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से दौड़ पाने में सक्षम है। तो चलिए दोस्तों अब बात करते हैं धरती के सबसे विशालकाय जानवर यानी हाथी के बारे में कुछ मोस्ट अमेजिंग फैक्ट्स। आपको बता दें हाथी दिखने में काफी विशालकाय होता है और इसकी आंखें काफी बड़ी बड़ी होती है, लेकिन इसकी देखने की शक्ति बहुत ज्यादा कमजोर होती है। हालांकि इसके विपरीत इसकी सूंघने की शक्ति बहुत ही ज्यादा तेज होती है। आपको बता दें एशिया से लेकर अफ्रीका तक में हाथी फैले हैं, लेकिन वहां के वातावरण के कारण इनकी शारीरिक संरचना में अंतर है। एशियाई हाथी अफ्रीका हाथी की तुलना में कमजोर होते हैं, यानी कि उनसे छोटे होते हैं। आपको बता दें अफ्रीकन हाथी का वजन होता है लगभग 6000 किलो से लेकर 9000 किलो तक। साथ ही यदि बात करें अफ्रीकन एलिफेंट की तो इसकी हाइट होती है लगभग 10 से लेकर 12 फीट और इसकी लंबाई होती है लगभग 20 से लेकर 22 फीट तक। इसके दांत बहुत ज्यादा बड़े होते हैं और पूरे इसके जीवन काल तक बढ़ते रहते हैं। ये अपनी सूंड से 770 पाउंड तक का वजन उठाने में सक्षम है। साथ ही यदि बात करें अफ्रीकन हाथी की रफ्तार की, तो इसकी रफ्तार लगभग 40 किलोमीटर प्रति घंटा होती है। ये इतने विशालकाय होने के बावजूद भी पानी में तैरने में सक्षम है। ये एक बहुत ही अच्छे तैराक होते हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं यदि अफ्रीका में गैंडे और हाथी का आमना सामना होगा तो क्या परिणाम होंगे। ये दोनों ही काफी एग्रेसिव जानवर होते हैं, तो एक दूसरे को देखते ही तुरंत हमला करेंगे। आपको बता दें हाथी का वजन और हाइट गैंडे के कंपेयर काफी अधिक है, लेकिन गैंडा भी कहां पीछे हटने वाला। अफ्रीकन गैंडा अपनी पूरी टक्कर से हाथी पर प्रहार करेगा। वो अपने सींग की बदौलत हाथी को घायल करने की कोशिश करेगा। आपको बता दें यदि मुकाबला हुआ, गैंडा अपने सींग से हाथी को घायल तो कर सकता है, लेकिन हाथी को मार नहीं पाएगा। वही हाथी अपनी शक्तिशाली सूंड के दम पर गैंडे को काफी दूर तक रगड़ के गिरा सकता है और अपने वजन से उसके ऊपर हावी होकर उसका दम निकाल सकता है। तो दोस्तों यदि मुकाबला हुआ तो बहुत अधिक संभावना है कि हाथी ही विजेता होगा। वीडियो अच्छी लगे तो लाइक शेयर comment जरूर कीजिएगा और हमारी आने वाली वीडियो का इंतजार कीजिएगा। धन्यवाद दोस्तों।